नमस्कार साथ यह इंग पर फिर मैं आपका दोस्तर पिछ चौधरी एसेज़ वीडियो टूटोरल में नहीं वीडियो के साथ फ्रेंड्स आज को डियो हम बात करने वाले हैं पैरल बटैलियन के बारे में क्या टेस्ट आपको गो थू करना पड़ता है और कितना आपको है उसका जो सेकेंड्ड बैच है वो कल यानिकी 29 अफ अगस्स से स्टार्ट होने वाला है और आज 28 अगस्ट 10 पीम से पहले उन कैनिरेट्स को जिन लोगों ने रिजिस्टर किया है इमेल मिल जाएगी जिसके अंदर मेरी एसेज़बी बुक होगी ई-बुक ठीक है एंड पीपीडीटी एंड टीएटी पिक्स जो अलावाद बोर्ड की थी वो यह चीज़े मिल जाएंगी एंड वन मोर तिंग जो थर्ड बैच है उसकी रिजिस्ट्रेशन चालू हो चुकी है कॉस्ट अफ डिस कोर्स इस ओनली रुपीज 300 रुपीज सिर्फ 300 लिंक इसका डिस्क्रिप्शन के अंदर है लाइव को चलेगा यहां पर वीडियो आपको और टाइमिंग जो है इसकी वो है 9 845 तक आपको मेल पर लिंक बिल जाता है नाइन ओक्लॉक से वीडियो जो है स्टार्ट हो जाती है तो नाइन पीम राद को इवनिंग में जो बॉनस ओफर क्या मिल लगा है आपको एसेज़वी बुक और पीपीड़ीट एंटीएटी पिक्स प्राक्टिस मटीलियर जो अलाबाद बोर्ड किये वह भी थर्ड वालों को मिल जाएगी जिस्ट्रेशन चालू है रिमेंबर ओली 100 सीट्स और एक बैच में सिरफ 100 सीट्स ह और आपको पहले जोइन करनी पड़ेगी उसके बाद एक आपको रिटेन टेस्ट के गो थ्रू किया जाएगा वह जब आप भरती होंगे फॉज के अंदर तो आपको अटोमेटिकली चीज़ पता लग जाएगी रिटेन टेस्ट कब होने वाला है जिसमें यू हाफ तू स्क यह जो होगा यहां पर उसमें आपको 100% स्कूर करना पड़ेगा विकॉस कंप्लीट तो करना ही पड़ेगा टास्क और जो इसके बाद पीएफटी के पाद एक और टास्क होगा जिसमें आपको यह जो सारे टेस्ट से गो थ्रू किया जाएगा इनकी टाइमिंग मेंने यहा 20 मिनिट्स ठीक है तो आप आइडिया लगा सकते क्या स्वीड होनी चाहिए यह ध्यान रखना चिनप्स ध्यान रखिए पुलप्स और चिनप्स में बहुत फरक होता है चिनप्स मीन्स आपकी बाइसप का मसल टारगेट हो रहा है पुलप्स मीन आपकी बैक का मसल ठीक है 40 repetitions in one minute तो यह ध्यान रखना कि कितनी जादा स्ट्रेंथ आपको चाहिए होगी यहां पर स्ट्रेंथ एक्ससाइज ज्यादा लगा होगे तो ऐसी फिजीक बन जाएगी नेक्स्ट सेट अप 80 repetitions इन जस्ट टू मिनिट्स तो बहुत फास्ट प्रोसेस है यह आप ट्र से ठीक है 17 times in one minute आपको शेटल रनिंग करनी होगी अलाउंस की अगर मैं बात करों जब भी हम फॉज की बात करते देखें अलाउंस तो में मतलब एक secondary option है सबसे पहले देश की सेवा याद आती है बट आप लोग हर बार मुझे मेसिज करते हो इसलिए बताना मेरा फर्स बनत आपको आपको यहां पर मिलेगा ठीक है यह चीज को आप जितना वाइड करोगे देखिए उतना बेटर है अगर फॉज में आना है तो मॉनिटरी एसपेक्ट छोड़ दीजिए पूछते हो बार बार इसलिए मुझे बताना पड़ता है ठीक है तो जिन लोग जो लोग यह आपकी फिजिकल फिटनेस बहुत साधा इंपोर्टेंट है अगर आप पैरा कमांड हो या पैरा बटैलियन में इंटर करना चाते हो तो अभी शेए आपको फिटनेस की तरब ध्यान देना स्टार्ट कर देना चाहिए ठीक है बाकी रेस्ट आपको गो थ्रू तो सेम सेम प् प्रते सर मुझे अगर इस एंट्री के तुरू जाना है तो उसमें क्या मुझे देंटल कॉप्स और मेडिकल कॉप्स डिफरेंट है अगर आपने एजन ऑफिसर सर्व करना है चाहे वो टेक्निकल ऑफिसर है चाहे ग्राउंड डूटी ऑफिसर है आपको एसेज भी देनी पड है बाद में मुझे प्लीज ये कंप्लेंट मत कर दिए कि विकाज में 100 स्टूरेंट लेता है बैच में जो 102 ए 103 वाले होते हैं नेक्स्ट बैच में ट्रांसफर कर देता हूं तो इस रिमेंबर सिर्फ 100 सीट रहती है एक बैच में तो जो जल्दी करता है रिजिस्टर उसका यहां पर चीज पॉसिबल हो जाती है उसकी रिजिस्टरेशन हो जाती है लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है ठीक है फ्रेंड्स तो आज की वीडियो में बस इतना ही आप सबनेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैने